और दरनिया की सामसाथियों ममस्कार मैं दर्मेंड़की बहाँ गोला पोखिला पानी पत्ते पिछले लग वग दाई साल से जैवी खेती कर रहा हूँ एंची ओए पगाजयवाद की सोजन्या से वेस्डी कंपोजर के साथ और इस वार मैंने पूरालता जैवी खेती किया है जिसमें कोई उर्या खाद डियकी और किसी परकारगे सपरेगा कोई इस्तेमाल नहीं किया गया और अब भी मैंने एक उकटवाई आपको तिखाईते रहे हैं ये हुगा जो फटेज है पूरा अगी इसमें पानी चल गदाया है और इसमें मैं एक नहाँ प्रियोग कर रहा हूँ इस प्रियोग के मुताबिक मैं अपने खेट को बिना जुताई कि ये हरी खाल बिजाई कर रहा हूँ अब देखते हैं ये प्रियोग सफल होगा या नहीं आने वाले वीडियो में मैं दुबारा दिखाऊँगा इस चीज को आज मैं वेर्टी कमपोजर के साथ बिज को पुक्चा रित्या है और इसी बिज को मैं बिजाई कर रहा हूँ अपने केट में मेरा मकसद है कम से कम खर्चे में अदिख्या दिख्यमीन का सुधार हो और हमारे फ़स्टों में अधिख्या दिख्यवड़़ोधरी मिले ज्यादा पैदावार हो किसान भाईयों को कर्दे से रात मिले और इसमें हमारा योगजान दे रहे हैं और इस बारे में कल मैंने विशेश चला ली ती अपने एक सायोगी श्री अमित कुमार मेला जी जो बिवानी से हैं उन्होंने इसके लिए मुझे काफी प्रोक्साइट किया और मैं इस वीडियो को बना करके आप इनके चैनल के माद्यम से आपके पक्तक पहुता रहा हूं ताकि इसका रिजन्त देख करके आने वाले समय में और किसान भी इस तीज़ी और अपना सुदार कर सकें और अपने खेट में का पी अब तक जैविक तरीकों को अपना सकें और द्रनिया की साम साथियों ममस्कार मैं द्रमेंदशी में बहा हूं गोला फोला पानी पत्ते पिछले अलग बग डाई साल से जैविक खेटी कर रहा हूं इसमें पानी चल रहा है और इसमें मैं एक नया प्रियोग कर रहा हूं इस प्रियोग के मुताबिक मैं अपने खेट को बिना जुताई कि ये हरी खाद बिजाई कर रहा हूं अब देखते हैं ये प्रियोग सफल होगा या नहीं आने वाले वीडियो में मैं दुबारा दिखाऊंगा इस चीज को आज मैं वेर्टी कमपोजर के साथ बिज को फुक्चा रित्या है और इसी बिज को मैं बिजाई कर रहा हूं अपने केट में मेरा मकसान एकम से कम करचे में अदिशाद इक जमीन दक्थादार हो और हूं और मारे करची हो हुआ उधर ऑर कुर दोत्री मिले ज्यादा पैदावार हो इसके लिए मुझे काफी प्रोक्साइट किया और मैं इस वीडियो बना करके इनके चैनल के माध्यम से आपके फास तक पहुचा रहा हूँ ताकि इसका रिजन्त देख करके आने वाले समय में और पिठान भी इस तीज ही और अपना सुदार कर सके और अपने खेट में काफी अब तक जैविक तरीकों को अपना सके